स्वागत और अभिनंदन। इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों के लिए बताया जाएगा कि इच्छा अनुसार अपने स्वर को कैसे बदलें। कई सारे इस पर मैंने स्वर विज्ञान के ऊपर, स्वर साधना के ऊपर वीडियो बनाए हैं। कई सारे लोगों ने कहा कि गुरुदेव आप ऐसा वीडियो बनाएँ जिसमें कि स्वर को कैसे बदला जाए। इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे कि स्वर को इस तरह से बदलें और स्वर बदलेगा तो भाग्य बदलेगा। स्वर के बदलने से सोच बदलती है। स्वर के बदलने से आपके अंदर के जो न्यूरॉन्स हैं उनमें भी एक रासायनिक अद्भुत परिवर्तन होता है। जैसा कि मैंने बताया कि शरीर के अंदर दो नाड़ी है, एक इडा नाड़ी है, एक पिंगला नाड़ी है। राइट हैंड एक समय में ये जो दो नोजल्स देख रहे हैं, इसमें एक समय में एक ही तरफ से श्वास चलता है और फिर दूसरी तरफ से चलता है। तो जिस समय दाहिनी ओर से श्वास चलता है तो उसे हम पिंगला नाड़ी भी कहते हैं और जब बाईं तरफ से चलता है तो ईडा नाड़ी कहते हैं। इन नाड़ियों में और एक तीसरी होती है सुषुम्ना नाड़ी। आज मैं केवल इस पे ही बात करूंगा कि अगर आपकी जिस समय ईडा नाड़ी चलती है तो तुम्हें क्या-क्या काम करना चाहिए। जब ईडा नाड़ी चलती है तो तुम्हारे शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है, फिजिकल बॉडी पे क्या प्रभाव पड़ता है, <clears throat> आपके एस्ट्रल बॉडी पे क्या प्रभाव पड़ता है, अर्थात आपके माइंड के ऊपर, आपके इंटेलेक्चुअल पॉइंट के ऊपर क्या-क्या प्रभाव और परिवर्तन होता है। और आपको जब ईडा नाड़ी चल रही है तो क्या काम करना चाहिए। संसार के जितने शुभ कार्य हैं वो सभी शुभ कार्य ईडा नाड़ी में करना चाहिए। संसार के जितने कठोर कार्य हैं, हार्ड वर्किंग है, वो दाहिने सुर में अर्थात पिंगला नाड़ी में करना चाहिए। जैसे कि अब इसमें एक भेद और आता है कि एक नाड़ी जब चलती है तो कितने मिनट चलती है। एक बारीक गणित है, धीरे धीरे फिर कभी बताऊंगा। और पांच तत्व भी इसी नाड़ी के अंतर्गत चलते हैं। अर्थात जब ईडा नाड़ी चल रही है तो इस समय कौन सा तत्व चल रहा है? पृथ्वी चल रहा है, अग्नि चल रहा है, जल चल रहा है, वायु चल रहा है। अगर आप ये सब चीज़ें जानते हैं तो आप बहुत अच्छे ज्योतिषी बन सकते हैं।
नास्त्रेदमस के बारे में जो लोग कहते हैं, उसके पास में दो तरह की सिद्धि थी नास्त्रेदमस के पास में। नास्त्रेदमस के पास में एक तो थी स्वर सिद्धि, स्वर विज्ञान का वो बहुत बड़ा एक दर्शी था, स्वरदर्शी था, स्वर समीक्षा करता था स्वर के माध्यम से। वह ऋतुओं में परिवर्तन भी बता सकता था कि देश के हालात कैसे होंगे, वो ये भी बता देता था नास्त्रेदमस। और इसके अलावा वो किसी के भी भविष्य को बता देता था। वो स्वर विज्ञान का ही चमत्कार, स्वर ही ईश्वर है। जो स्वर को साध लेगा तो वो ईश्वर को साध लेगा। ईश्वर माने काल, और काल से परे की अवस्था। आप काल को तभी समझ सकते हो जब आप कालातीत होना जानते हैं। और इसी प्रकार से उसके बाद दूसरी सिद्धि सिद्धि थी कि वो मंत्र शक्ति, कुछ ऐसे देवी देवता होते हैं जो अशरीरी आत्माएँ शक्तियां होती हैं जो जो उसके लिए काम करते थे। जब वो रात्रि में बैठ के उनका जप करता था, साधना करता था, तो भविष्य में चला जाता था। वो भविष्य में चला जाता था और भविष्य में जाकर देख लेता था कि सौ साल आगे चला जाता था, सौ साल पीछे चला जाता था। ये एक डिवाइन डिवोशन है, ये एक दिव्य साधना है, ये कोई हंसी मजाक नहीं है। कोई नास्त्रेदमस की पुस्तक पढ़ के नास्त्रेदमस कभी नहीं हो सकता है, उसको रहस्यमय साधना से गुजरना पड़ेगा। ये ये शरीर हमारा ब्रह्मांड का एक सबसे छोटा कंपोनेंट है, एक घटक है, एक इकाई है। अगर तुम अपने शरीर में बैठी हुई आत्मा को, चेतना को, उस कुंडलिनी शक्ति को साध लोगे, जिस दिन अपने स्वर को साध लोगे, अपने वाइटल एनर्जी को साध लोगे, कमांड करना सीख जाओगे, निश्चित रूप से आप कुछ भी करने में सक्षम हो सकते हैं। तो ये किस तरह से दहना सुर जब चलेगा तो आपको क्या करना है? दहना सुर चले तो खाने वाली चीजें ले खाना है। जैसे मैं कहता हूं कि दहने सुर में भोजन कीजिए। भोजन कब करना चाहिए? माने हार्ड सॉलिड सॉलिड चीज कब खाना चाहिए? दहना सुर चलना चाहिए, चेक करना चाहिए। दहने सुर में भोजन कीजिए, बाएं सुर में पानी। लिक्विड जितने भी तरल पदार्थ हैं, जैसे रस है, जूस है, दूध है, पानी है, ऐसी चीजें आपको बाएं सुर में लेना चाहिए। क्योंकि जब बायां सुर चल रहा है तो समझो आपके शरीर के लिए भोजन की जरूरत नहीं है, आग्नेय तत्व क्योंकि वहां पर नहीं चल रहा है। आपको जरूरत है वो जो अंदर में सॉलिड चीज पड़ी है पचाने के लिए, ये ऑटोमेटिक प्रक्रिया है, ध्यान दीजिएगा। और जब बायां सुर चल रहा है तो भोजन कर रहा है, क्योंकि उस समय शरीर को जरूरत ही नहीं, जरूरत है रसायन की, जल तत्व की कमी है उसमें, इसलिए वह वो चीज डालिए। और ऐसा भी है कि अगर किसी को बहुत प्यास चल रही, जंगल में रह रहा है, कुछ कर रहा है, तो पानी नहीं मिल रहा है, तो उसको बायां सुर चला लेना चाहिए। अगर किसी के मन में अशांति है तो चेक करो, निश्चित रूप से आपका दाहिना सुर चल रहा होगा, पिंगला नाड़ी चल रही होगी। आप तुरंत बदल दीजिए, आप बाएं सुर पे ले जाइए तो आपको तनाव से, टेंशन से और बहुत सारे बुरे बुरे विचारों से आप मुक्त हो जाएंगे उसी क्षण।
और इसके आगे की बहुत सारी साधनाएँ हैं कि सुषुम्ना में कैसे प्राण को संचालित किया जाता है, वो एक अलग कला है, योगिक प्रक्रियाएँ हैं बहुत सारी ऐसी। तो आज मैं बताऊँगा कि बाएँ से दाएँ, दाएँ से बाएँ कैसे करें। दहने सुर में भोजन कीजिए, बाएँ सुर में पानी, और शिव आसन से सोवन कीजिए, शिव आसन से सोवन कीजिए, काया होए ना पुरानी। एक बात और, ये भी चीज़ एक अलग है कि दान पुण्य कौन से सुर में करना चाहिए, बाएँ सुर में चलना चाहिए। और जब सेक्स करने जाए तो निश्चित रूप से दाहिने सुर होना चाहिए पुरुष का और स्त्री का बायां सुर होना चाहिए, तब जाके दोनों की ऊर्जा कंबाइंड होती है, यूनाइटेड होती है, और उस सेक्स का एक आनंद ही कुछ अलग होता है। खैर आइए मैं बताता हूँ। जब आपको स्वर बदलना है तो आपको करना क्या है, जो लेफ्ट साइड है, आपको अपने बिस्तर पर अगर आपको बायां सुर चलाना है तो आपको बायां हाथ ऊपर करके करवट लेके लेट जाना है, ओके। आपको दहिना सुर चलाना है तो ऐसे करवट से लेट जाना है, तो आपका दहिना सुर चल जाएगा। यह लगभग अगर किसी को जुकाम है, कुछ है, वो एक अलग बात है, तब जल्दी नहीं चलेगा क्योंकि आपके नोजल्स बंद हैं, और वैसे आपका एक से तीन मिनट में चालू हो जाएगा। एक प्रक्रिया एक ऐसी है कि आप जो है कुर्सी पे बैठे हुए हो तो कुर्सी पे टांग पे टांग चढ़ा के एक साइड में दबाव दे दीजिए, अपने कुक्षी की तरफ ऐसे करके मुट्ठी लगा लीजिए और इधर झुक जाइए कुर्सी पे बैठ, और टांग भी अपनी दहनी टांग भी अपने बाएँ टांग पे रख के साइड से ऐसे हो जाना, तो आपका दहना सुर चलने लगेगा। बाएँ चलाना है तो बाएँ मुट्ठी इधर लगा करके और वो कर लीजिए। बड़ा मस्त चीज़ है, आप देखिए इसके अनोखे चमत्कार हैं। किसी को अनुकूल करना, प्रतिकूल करना, ये पूरी ज्योतिष विज्ञान है, इसमें भरा हुआ है। ये स्वर ही साधना है। अगर स्वर आना जाना, सांस आना जाना बंद हो जाए तो जीवन खत्म, खल्लास। तो सुर को साधो। और एक चीज और है, यदि दहना सुर चलाना चाहते तो देसी घी एक चम्मच पी लीजिए, एक से तीन मिनट में दहना सुर चालू हो जाएगा। यदि बायां सुर चलाना है आपको इडा नाड़ी, तो आप एक चम्मच शहद चाट लीजिए, आपका बायां सुर चालू हो जाएगा। एक प्रक्रिया और है, ये अच्छे साधक कर सकते हैं। पूछो क्या? वो प्रक्रिया यह है कि आप अपने जो है ध्यान मात्र से अपने सुर को बदल सकते हैं। उसमें करना क्या है कि आप अपने बाएँ तरफ के ध्यान की ओर, बाएँ तरफ के दांत की ओर अंदर ही अंदर थोड़ा सा फोकस करना शुरू कर दीजिए। या फिर ये एक तरीका है कि आप बाएँ सुर पे, बाएँ नाड़ी पे ध्यान दीजिए तो आपका धीरे धीरे श्वासा उधर से चलने लगेगा। ये ये बहुत उच्च कोटि के साधक जिनका संकल्प जागृत हो चुका है या हो रहा है, वही ऐसा कर सकते हैं। इस जानकारी को आगे बढ़ाएँ और लाभ उठाइए। अगर आपको नास्त्रेदमस की तरह बनना है, ज्योतिषी बनना, भविष्य वेत्ता बनना है और आपको भविष्य में जाना या अतीत में जाना कोई बड़ी बात नहीं है। kundalini tantra के माध्यम से ये एक बहुत आसान प्रक्रिया है जो कि मैं आप सबके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। बस आप लोगों का सेवा, सहयोग और प्रेम मुझे मिले ताकि मेरा उत्साह दिनों दिन बढ़े आप लोगों की सेवा के लिए, जो मैंने अपने गुरुओं से जंगलों में रह के, गुफाओं में रह करके, जिन गुरुओं से मैंने सीखा और उसका अभ्यास किया, वक्त आ गया है वो सिखाने का। ओम।